हाय दोस्तों, आज हम क्लास टेंथ के मैथमेटिक्स के टॉपिक arithmetic progression के फोर मार्क्स के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो फिफ्थ क्वेश्चन, क्योंकि इससे पहले एक वीडियो मैंने बनाई थी, उसमें फोर क्वेश्चंस को वेरी इंपॉर्टेंट फोर मार्क्स के फोर क्वेश्चंस को ले लिया था। अब ये फिफ्थ क्वेश्चन है फोर मार्क्स का, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये रिपीट हो चुका है एग्जाम में। The sum of the first three terms of an A P is thirty three. तो यहाँ पर हमें थ्री टर्म्स जो कि फाइंड करने हैं। तो यहाँ पर लेता हूँ मैं कि let the three terms of an A P are, three terms are A minus D, A, A plus D, ये थ्री टर्म्स लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा है कि the sum of first three terms of an A P is thirty three. अब इसका सम जो के मतलब ये फर्स्ट टर्म है, एक ए सेकेंड टर्म और एक थर्ड टर्म, यहाँ पर इन तीनों का सम कितना होता है थर्टी थ्री कह रहा है। तो यहाँ पर लेंगे ए माइनस डी, ए और A plus D is equal to thirty three, ठीक है, इज इक्वल टू थर्टी थ्री। फिर आगे कह रहा है if the product of first term and third term, first term and third term का प्रोडक्ट, इसको लेता हूं मैं A minus D into A plus D, ठीक है, is equal to exceeds the second term by twenty nine, मतलब सेकेंड टर्म यहाँ पर कौन सा है, ए है, तो ए में ट्वेंटी नाइन एक्सीड्स होता है, मतलब ज़्यादा होता है, ठीक है। इसको हमें फाइंड करना होगा, तो लीजिए इसको सॉल्व करेंगे। मतलब क्या फाइंड करना होगा, फाइंड द ए पी, मतलब थ्री टर्म्स को फाइंड करना होगा या फिर arithmetic progression को फाइंड करना होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर minus D plus D cancel हो गया, तो यहाँ पर A plus A plus A कितना हो गया, ये three A is equal to thirty three, तो ए इज इक्वल टू ये इलेवन हो गया, ठीक है, ए इज इक्वल टू इलेवन। और यहाँ पर A minus D A plus D is equal to A क्या हो गया, A square minus D square is equal to A plus twenty nine हो गया। अब ए की वैल्यूज जो कि हमने फाइंड की है उससे रिप्लेस कर सकते हैं, A is equal to eleven और यहाँ पर D square is equal to eleven plus twenty nine, ठीक है, इलेवन का square one twenty one minus D square is equal to eleven plus twenty nine, ये कितना हो गया थर्टी और एक टेन फोर्टी हो गया। तो one twenty one minus forty is equal to D square हो गया, ठीक है। तो D square is equal to ये हो गया 81, ठीक है, 81। तो d is equal to क्या हो गया, स्क्वायर रूट ऑफ 81, या फिर d is equal to 9, या फिर प्लस और माइनस 9, इस तरह से भी ले सकते हैं। तो ठीक है, प्लस और माइनस 9 ही लेंगे, ठीक है, प्लस और माइनस 9। तो यहाँ पर ए पी को फाइंड करना है, ओके, तो लीजिए ए पी को फाइंड करेंगे, ठीक है। फर्स्ट if, यहाँ पर हमें क्या करना होगा, पहले if a is equal to one eleven and d is equal to plus nine, ठीक है, तो A P will be, A P क्या होगा, eleven, eleven plus nine twenty, twenty plus nine twenty nine, dash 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 dash, इस तरह से होगा। और अगर, ठीक है, अगर if a is equal to 11 and d is equal to minus nine लेंगे, तब क्या होगा A P, A P is equal to 11, 11 minus 9 ये होगा 2, ठीक है, और 2 माइनस 9 ये होगा माइनस सेवन, इस तरह से ए पी होगा। बहुत इजी क्वेश्चन, 4 मार्क्स का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। कभी कभार ऐसा क्वेश्चन 3 मार्क्स में भी पूछ सकता है, क्योंकि बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं। देखिए यहाँ पर वेरी इजी और बहुत ही छोटा सा सोल्यूशन है, ठीक है, कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। लीजिए सिक्स क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। Six question, if the sum of first 8 terms of arithmetic progression is 136, यहाँ पर कह रहा है कि सम ऑफ 8 टर्म्स मतलब S eight is equal to 136, ठीक है, and, and first sum of first 15 term is 465, तो एस फिफ्टीन is equal to ये कितना, S fifteen is equal to 465। Find the sum of, हमें क्या फाइंड करना है, एस ट्वेंटी फाइव को फाइंड करना होगा, ठीक है, एस ट्वेंटी फाइव को। और हमें पता है कि फार्मूला हम लोगों ने पढ़ा है कि S N is equal to N by two into two A plus N minus one into D, ठीक है, फार्मूला पढ़ा है हमने। तो यहाँ पर एस एट मतलब एन is equal to eight है, तो यहाँ पर क्या होगा वैल्यू एट बाई टू, ठीक है, two A plus N minus one मतलब एट माइनस वन ये होगा seven D is equal to one thirty six, ठीक है। और उसी तरह से एस फिफ्टीन मतलब N is equal to fifteen, N के प्लेस में फिफ्टीन आएगा, तो यहाँ पर लेंगे fifteen by two, okay, two A plus fifteen minus one fourteen D is equal to four hundred sixty five, ठीक है, वेरी इजी क्वेश्चन। अब यहाँ पर हम कैंसिल भी कर सकते हैं, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, तो क्या होगा ये फोर टू ज़ा एट ए होगा और फोर सेवन ज़ा twenty eight D is equal to, ठीक है, या फिर उसको डायरेक्ट डिवाइड भी कर सकते हैं हम लोग, डिवाइड ही करेंगे, ठीक है, डिवाइड मतलब two A plus seven D is equal to one thirty six, ये इंटू फोर क्या हो गया, डिवाइड फोर हो गया, ठीक है। अब हम कर सकते हैं कि one thirty six divided by divided by four अगर हम करते हैं तो थर्टी फोर आंसर मिलता है, ठीक है, ये कितना आया थर्टी फोर होगा, थर्टी फोर। तो इसका मतलब है two A plus seven D is equal to thirty four, इसे इक्वेशन नंबर वन देता हूँ मैं, ठीक है, इक्वेशन नंबर वन। अब लीजिए इसको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है, यहाँ पर कितना होगा ये, यहाँ पर फिफ्टीन बाई टू, इसमें टू और फोर्टीन मतलब टू सेवन ज़ा फोर्टीन, मतलब टू का हम कॉमन ले सकते हैं। टू का अगर हम कॉमन लेंगे तो यहाँ पर ए और यहाँ पर सेवन डी बाकी रहेगा is equal to four hundred sixty five, ठीक है, ये टू एंड टू कैंसिल हो गया, ठीक है, टू एंड टू कैंसिल हो गया। तो इसको मल्टीप्लाई करने पर हमें आंसर मिलता है फिफ्टीन ए प्लस और फिफ्टीन सेवन ज़ा कितना होता है, फिफ्टीन सेवन ज़ा पता है हमें, फिर भी कन्फ्यूजन होता है अक्सर, तो सॉरी देखिए एक मिनट रीचेक करता हूँ इसको, फिफ्टीन इंटू सेवन, ठीक है, वन हंड्रेड फाइव, तो one hundred five D is equal to D is equal to four hundred sixty four sixty five, या फिर या फिर हम इसे डायरेक्ट डिवाइड भी कर सकते हैं, लीजिए इसे डायरेक्ट डिवाइड करके देखेंगे, ठीक है, तो क्या होगा ये? If a plus seven D is equal to four hundred sixty five, a into fifteen divide fifteen हो गया, ठीक है, और अगर से हम डिवाइड करके चेक करेंगे four sixty five divided by fifteen अगर हम करते हैं तो आंसर हमें मिलता है थर्टी वन, मतलब क्या a plus seven D is equal to thirty one, इसे मैं इक्वेशन नंबर टू लेता हूँ, ठीक है, इक्वेशन नंबर टू। तो लीजिए from equation one and two इसको सॉल्व करेंगे और ए और डी को फाइंड करेंगे और जो हमारा फाइंड करने का था सम ऑफ ट्वेंटी फाइव टर्म उसको हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लेता हूँ equation one minus equation two Equation one minus equation two करने पर इक्वेशन वन क्या था, two A plus seven D is equal to thirty four और equation two A plus seven D is equal to thirty one, ठीक है, थर्टी वन। यहाँ पर अगर मैं माइनस लेता हूँ तो ये माइनस हो गया, ये भी माइनस हो गया, ये भी माइनस हो गया, तो seven D minus seven D cancel हो गया और two A minus A A हो गया और यहाँ पर thirty four minus thirty one A हो गया थ्री, तो A is equal to three मिल गया, ठीक है। और उसी तरह से डी फाइंड करेंगे, put A is equal to three in equation two को लेता हूँ मैं, ठीक है। तो A plus seven D is equal to thirty one और यहाँ पर ए की वैल्यू है three, three plus seven D is equal to thirty one, तो seven D is equal to क्या हो गया, thirty one minus three that is twenty eight and D is equal to twenty eight by seven, तो सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन फोर ज़ा, ठीक है, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो डी इज इक्वल टू हमें मिल गया फोर, ठीक है, डी की वैल्यू भी मिल गई, ए की वैल्यू भी मिल गई। तो पर हमें क्या फाइंड करना था, सम ऑफ ट्वेंटी फाइव टर्म्स, ठीक है, यस ट्वेंटी फाइव को फाइंड करना था। तो लेता हूँ मैं S twenty five is equal to twenty five by two into two A plus N minus one मतलब twenty five minus one twenty four D, ठीक है, ट्वेंटी फोर डी। बहुत ईजी प्रॉब्लम है, हम लोग इसको कर सकते हैं और इजीली कर सकते हैं। तो is equal to twenty five by two, यहाँ पर कैंसिल नहीं हो रहा है तो इसको मैं एज इट इज़ रखूँगा, तो टू इंटू ए जो कि three plus twenty four into D, D कितना है फोर है, ठीक है, is equal to twenty five by two और यहाँ पर थ्री टू ज़ा सिक्स और यहाँ पर ट्वेंटी फोर इंटू फोर ये होगा नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो फिर इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो आंसर हमें मिलता है is equal to twenty five by two into ninety six plus six, ये होगा वन हंड्रेड टू और यहाँ पर हम कैंसिल करेंगे उससे टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन और टू वन ज़ा टू, तो इज इक्वल टू क्या हो गया ट्वेंटी फाइव इंटू फिफ्टी वन और इसे हम मल्टीप्लाई अगर करते हैं ट्वेंटी फाइव इंटू फिफ्टी वन से तो हमें आंसर मिलता है is equal to one thousand two hundred seventy five. तो यस ट्वेंटी फाइव का आंसर हो गया, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन था और इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में थ्री मार्क्स के लिए या फिर फोर मार्क्स के। सेवेंथ क्वेश्चन को लेंगे। सेवेंथ क्वेश्चन में कह रहा है the sum of fifth and ninth term of an arithmetic progression is forty. तो फिफ्थ टर्म मतलब ए फाइव और सम कह रहा है इसलिए प्लस एंड नाइन्थ टर्म मतलब A nine is equal to forty, ठीक है। और and the sum of eighth term मतलब ए एट एंड फोर्टीन्थ टर्म मतलब A fourteen is equal to sixty four. Find the sum of first twenty term, sum of first twenty term मतलब एस ट्वेंटी को हमें फाइंड करना होगा, ठीक है। तो लीजिए इसको सॉल्व करते हैं। ए फाइव मतलब क्या होता है, ए प्लस फोर डी, और ए नाइन मतलब A plus eight D is equal to forty. तो ए प्लस ए, ए हो गया टू ए, और यहाँ पर four D plus eight D twelve D हो गया इज इक्वल टू फोर्टी। तो अगर हम टू को कॉमन लेते हैं तो A plus six D is equal to forty हो गया, और A plus six D is equal to forty by two, तो कैंसिल करने पर टू ट्वेंटी मिलता है। तो A plus six D is equal to twenty, इसे मैं इक्वेशन नंबर वन देता हूँ, ठीक है। उसी तरह से इसको फाइंड करेंगे। ए एट मतलब क्या हो गया, ए प्लस सेवन डी, और उसी तरह से ए फोर्टीन मतलब A plus thirteen D is equal to sixty four. तो ए प्लस ए ये हो गया टू ए, और seven D plus thirteen D twenty D हो गया is equal to sixty four. यहाँ पर भी हम टू को कॉमन ले सकते हैं, तो A plus ten D is equal to sixty four होगा। तो A plus, a plus ten D is equal to ये क्या होगा, sixty four by two is equal to two one ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, तो thirty two A plus ten D is equal to thirty two. इसे मैं इक्वेशन नंबर टू देता हूँ, ठीक है। तो लीजिए अब इसे एलिमिनेशन मेथड, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। तो A plus six D is equal to twenty और A plus ten D is equal to thirty two. तो इसे सॉल्व करने पर ये माइनस माइनस तो ये कैंसिल हो गया, तो minus four D is equal to minus twelve. तो डी इज इक्वल टू क्या हो गया, D is equal to minus minus और थ्री ज़ा, तो डी की वैल्यू हमें मिलती है थ्री, ठीक है। डी की वैल्यू मिल गई थ्री। ओके, अब put d is equal to three in equation one, ठीक है, इन इक्वेशन वन। तो इक्वेशन वन क्या है यहाँ पर, A plus इस तरह से लेता हूँ, A plus six D is equal to twenty, ठीक है, इज इक्वल टू ट्वेंटी। तो हमें डी की वैल्यू से सब्सटीट्यूट करना है, तो A plus six into three is equal to twenty, तो ए इज इक्वल टू क्या हो गया, ट्वेंटी ए माइनस सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो इज इक्वल टू टू हो गया। तो ए की वैल्यू भी हमें मिल गई। तो पर हमें क्वेश्चन था find the sum of first twenty terms, twenty terms को फाइंड करना था, ठीक है। तो ट्वेंटी टर्म्स मतलब क्या हो गया, S twenty is equal to कौन सा फार्मूला, सम फाइंड करने का फार्मूला जो कि हमने पढ़ा, S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D, इस फार्मूले में डाल देंगे तो twenty by two into two into A, A is equal to कितना, two plus twenty minus one nineteen, nineteen into D, D की वैल्यू थ्री, ठीक है। तो लीजिए इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ पर लेता हूँ मैं, is equal to two one ज़ा टू, टू टेन ज़ा तो टेन, और यहाँ पर फोर और नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन, ठीक है, is equal to ten into fifty seven plus four, ये होगा सिक्सटी वन, ठीक है, तो is equal to six hundred ten. तो S twenty is equal to कितना होगा, six hundred ten. Very easy question. Eighth question को लेंगे, the sum of first eight terms of an A P is hundred. तो यहाँ पर कह रहा है कि S eight, sum of eight terms is hundred, ठीक है, और and, uh, sum of first nineteen term मतलब S nineteen is equal to five hundred fifty one, ठीक है। तो फाइंड ए पी, ठीक है, ए पी को फाइंड करना है, वेरी इजी क्वेश्चन। तो हमें पता है कि S N is equal to, जो कि फार्मूला हमने पढ़ा है, S N is equal to sum of N term कैसे फाइंड करते हैं, N by two into two A plus N minus one into D, ठीक है। तो एन के प्लेस में यहाँ पर एट है, तो क्या होगा ये eight by two into two A, two A plus N minus one, ठीक है, एन माइनस मतलब seven, eight minus one seven D is equal to hundred, ठीक है। तो टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, तो फोर टू ज़ा एट ए हो गया, और यहाँ पर फोर टू ज़ा ट्वेंटी, एक काम करेंगे इसको ऐसे नहीं करेंगे, फोर को ऐसे रखेंगे और डिवाइड करेंगे डायरेक्टली, ठीक है। तो two A plus seven D is equal to hundred, ये इंटू फोर क्या होगा, डिवाइड फोर हो गया, और यहाँ पर फोर वन ज़ा फोर मतलब ट्वेंटी फाइव से चला जाएगा, तो two A plus seven D is equal to twenty five, इसे मैं इक्वेशन नंबर वन देता हूँ, ठीक है। और एस नाइनटीन क्या होगा, nineteen by two, nineteen by two into two A plus nineteen minus one, ये होगा eighteen D is equal to five hundred fifty one, और नाइनटीन बाई टू, यहाँ पर टू का हम कॉमन लेंगे तो ए प्लस एटीन मतलब नाइन टू ज़ा एटीन, तो नाइन डी is equal to five hundred fifty one, ठीक है। यहाँ पर टू एंड टू कैंसिल हो गया, तो a plus nine d is equal to five hundred fifty one, ये इंटू नाइनटीन क्या हो गया, डिवाइड नाइनटीन हो गया। और अगर हम इसे five hundred fifty one divide by nineteen करते हैं, ठीक है, यहाँ पर लेता हूँ मैं, five hundred fifty one divide by nineteen अगर करते हैं तो ट्वेंटी नाइन आंसर आएगा, ठीक है, is equal to twenty nine. तो a plus nine d is equal to twenty nine होगा, इसे इक्वेशन नंबर टू देंगे, ठीक है। इक्वेशन नंबर टू अगर मैं देता हूँ तो आपका फेवरेट मेथड एलिमिनेशन मेथड, इसके ज़रिए से सॉल्व करेंगे इसे। तो two a plus seven d is equal to twenty five a equation number one, और a plus nine d is equal to twenty nine equation number two, ठीक है। तो इसे इंटू टू करता हूँ मैं, तो हमें आंसर मिलता है two a plus seven d is equal to twenty five, और यहाँ पर two a plus nine two ज़ा eighteen d is equal to twenty nine into two कितना नाइन टू ज़ा एटीन और फाइव फिफ्टी एट होगा, ठीक है, चेक कीजिए, ठीक है, ट्वेंटी एट ही होगा। यहाँ पर माइनस माइनस करेंगे तो two a two a cancel हो गया, और सेवन माइनस एटीन डी लगता है ये माइनस इलेवन डी होगा, और यहाँ पर twenty five minus fifty eight अगर हम करते हैं थ्री और थ्री माइनस थर्टी थ्री होगा, ठीक है। तो d is equal to क्या होगा यहाँ पर, d is equal to eleven और थ्री से, तो d की वैल्यू हमें मिलती है थ्री, ठीक है। तो put d is equal to three in equation two को लेता हूँ, ठीक है, इक्वेशन टू में डाल देंगे। तो इक्वेशन टू है हमारा यहाँ पर a plus nine d is equal to twenty nine is equal to twenty nine, तो a plus nine into d, d कितना है three is equal to twenty nine. तो अगर इसे सॉल्व करेंगे तो ए प्लस क्या हो गया ट्वेंटी नाइन, ये माइनस नाइन थ्री ज़ा एटीन, तो a is equal to eleven होगा, ठीक है। ए की वैल्यू मिल गई। तो यहाँ पर क्या फाइंड, फाइंड ए पी पूछ रहा था, ए पी को फाइंड करना था, तो ठीक है ए पी को लेता हूँ मैं, ए पी को फाइंड करेंगे। तो ए पी क्या होता है, a a a plus d a plus two d, इस तरह से होता है। तो लीजिए ये यानी इलेवन और इलेवन प्लस डी यानी थ्री, ये हो गया फोर्टीन और fourteen plus three seventeen dash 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 dash, ठीक है, वेरी इजी क्वेश्चन। तो ठीक है, काफ़ी लंबी वीडियो, वीडियो हो गई। तो ये रहे फोर क्वेश्चन, और मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। Thank you.